नमस्कार दोस्तों, KK Exam Fight में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी सही होंगे और आपकी sail, pgcil आदि परीक्षाओं की तैयारी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, इन सभी परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए हमने electrician theory से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट की है, जो कि ये सीरीज में हमने सभी टॉपिक से प्रश्नों को लिया है। कोई ऐसा टॉपिक नहीं है जो कि आपका प्रश्न छूट जाएगा। अगर दोस्तों यहाँ से आप तैयारी करते हैं तो आपका एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। चलिए आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए इन प्रश्नों की शुरुआत करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना। चलिए, जैसा कि आज का हमारा प्रश्न है, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, जो कि सामान्य उम्र और स्वास्थ्य वाला व्यक्ति का प्रतिरोध कितना होगा। राइट आंसर यहाँ पर जो कि ऑप्शन नंबर सी एक किलो ओम, ये इसका सही उत्तर होगा। दोस्तों हम इसमें व्याख्या सहित देखते चलेंगे जो कि आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होंगी। सामान्य उम्र और स्वास्थ्य व्यक्ति का प्रतिरोध एक किलो ओम होता है तथा तथा धारा नौ मिली एम्पियर होती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न यहाँ पर हम देखते हैं जो कि वैद्युत उपकरण का उपयोग करते समय निम्न में से कौन सी सावधानी अपनानी चाहिए। राइट आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा जो कि कोई नंगा तार नहीं पकड़ना चाहिए, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसा कि आप यहाँ पर पूरे ऑप्शन पढ़कर भी निकाल सकते हैं, इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। चलिए यहाँ पर हम आपको बता देते हैं, विद्युत उपकरणों का प्रयोग करते समय नंगे तारों को नहीं छूना चाहिए, अन्यथा विद्युत का झटका लगेगा। भारतीय विद्युत अधिनियम के तहत तय किए गए सुरक्षा मानकों का ध्यान रखना चाहिए। अगला है, अगला हमारा प्रश्न दिया गया है जो कि हम निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा दुर्घटनाओं से बच सकते हैं। सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर कार्य सुरक्षा, कार्य विशेष मशीन तथा कार्य स्थान से संबंधित सुरक्षा नियमों का पालन करके इससे हम दुर्घटनाओं से बच सकते हैं, इस नियम का पालन करके। चलिए पूरी जानकारी हम आपको बताते हैं जो कि हम कार्य विशेष मशीन तथा कार्य से संबंधित सुरक्षा के नियमों का पालन करके दुर्घटनाओं से बच सकते हैं। दुर्घटना होने के निम्न कारण हो सकते हैं, जैसा कि खतरे के प्रति सजग न होना, कार्य को जल्दी करने की उत्सुकता, सामर्थ्य से अधिक मेहनत करना और उचित वेशभूषा का प्रयोग न करना, कार्य करते समय अनुशासनहीनता करना, इससे भी दुर्घटना होती है। और हम आपको बता दें घरेलू तनाव से भी दुर्घटना आपकी हो जाती है। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, विद्युत विभव को मापने की एसआई इकाई क्या है? राइट आंसर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए वोल्ट, ये इसका राइट आंसर है। ओम इसका रेजिस्टेंस का मात्रक होता है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, और धारा का मात्रक एम्पियर होता है। यहाँ पर प्रतिरोध का मात्रक जो कि ओम होता है, यहाँ पर आप जरूर जान लीजिए। चलिए, जैसा कि यहाँ पर हम आपको फिर से बता देते हैं, विभवांतर वोल्ट, प्रतिरोध ओम और प्रतिरोधकता ओम इंटू मीटर होता है। विद्युत धारा जो है एम्पियर इसका मात्रक होता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा मानदंड लैंप के समानांतर कनेक्शन में समान है? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए वोल्टेज, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए पूरी जानकारी आपको फिर से बताते हैं, जो कि किसी भी समानांतर परिपथ एसी या डीसी में सदैव विभव वोल्टेज का मान समान रहता है। किसी भी श्रेणी क्रम परिपथ एसी या डीसी में सदैव विद्युत धारा का मान समान रहता है। ये जानकारी आप जरूर जानते रहिए। अगला है, एक परिपथ में दो बिंदुओं के बीच विद्युत धारा का संचालन करने के लिए आवश्यक वोल्टेज को क्या कहा जाता है? राइट आंसर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर विभवांतर सही उत्तर होगा। चलिए पूरी जानकारी देखते हैं यहाँ पर, जो कि एक परिपथ में दो बिंदुओं के बीच विद्युत धारा का संचालन करने के लिए आवश्यक वोल्टेज को विभवांतर कहा जाता है। विभवांतर की इकाई वोल्ट होती है। विभवांतर में सदैव उच्च विभव से निम्न विभव की ओर धारा बहती है, जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें। चलिए हम अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, जो कि हमारा अगला प्रश्न दिया गया है, निम्न निम्न में से क्या ईएमएफ उत्पन्न करने की विधि नहीं है? यहाँ पर आपको बताना है ईएमएफ उत्पन्न करने की विधि क्या नहीं है। चलिए, क्या रासायनिक क्रिया है? ये तो आपकी है। विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्रिया भी है, और दो समान धातुओं के जंक्शन को गर्म करना, इससे भी आपकी ईएमएफ उत्पन्न होता है। जबकि यहाँ पर हम आपको आंसर बता दें, धातु पट्टी के दोनों सिरों को रगड़ना, यहाँ पर इसका सही उत्तर हो जाएगा, जो कि राइट आंसर है। चलिए पूरी तरह से जानकारी देखते हैं। धातु पट्टी के दोनों सिरों को रगड़ने से ईएमएफ उत्पन्न नहीं होता है। ईएमएफ बढ़ाने से रासायनिक क्रिया, विद्युत चुंबकीय प्रेरण तथा दो असमान धातुओं की जंक्शन जंक्शनों को गर्म करके उत्पन्न किया जा सकता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है, फ्रेंच कर्व किसके चित्रांकन के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं? राइट आंसर आपका जो कि अनियमित आकृतियां, ये इसका सही उत्तर है। चलिए एक बार फिर से बताते हैं, फ्रेंच कर्व आप नियमित आकृतियों के चित्रांकन के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं। यह धातु, लकड़ी या प्लास्टिक का बना होता है और इसमें विभिन्न आकार की आकृतियां बनी होती हैं, जो कि आपको जानना बेहद जरूरी है। अगला है, विद्युत चित्रांकन में एक ट्रांसफार्मर को किस प्रकार को दर्शाया जाता है? राइट आंसर आपका हो जाएगा, जो कि यहाँ पर दो प्रतिच्छेदन वृत्त से दर्शाते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार दर्शाते हैं। अगला है, अगला हमारा दिया गया है जो कि यहाँ पर हम आपको बता दें, कठोर तारों को काटने के लिए कौन सा प्लायर उपयुक्त है। राइट आंसर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी विकर्ण कटर प्लायर, यानी इसका डायगोनल कटर प्लायर, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए यहाँ पर आप देख भी सकते हैं इस प्रकार का ये विकर्ण कटर प्लायर होता है, जिसे डायगोनल प्लायर भी बोलते हैं। चलिए यहाँ पर हम आपको बता दें, इसकी सहायता से कम व्यास वाले तारों को केबलों को काटने के लिए किया जाता है, जो कि टर्मिनल के पास होते हैं। और इसका प्रयोग जो है केबल कार्ड का आवरण व रोधन हटाने के लिए किया जाता है। विकर्ण कटर प्लायर जो है सौ सौ एम एम, एक सौ पच्चीस एम एम, एक सौ चालीस एम एम, एक सौ साठ, एक सौ अस्सी और दो सौ एम एम लंबाई तक के बनाए जाते हैं, जो कि यहाँ पर आप जान सकते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है जो कि सौ ओम के सौ रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोध समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं तो उनका तुल्य प्रतिरोध कितना होता है। सिंपल सा फार्मूला होता है, यहाँ पर आपको हम आपको बता दें जो कि यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा। जैसा कि रेजिस्टेंस आपका होता है आर टोटल बराबर आर अपान एन, यानी आपका जितना रेजिस्टेंस है और जितने प्रतिरोध हैं इनका भाग दे देंगे आपका, जैसे कि सौ में सौ का भाग देंगे तो आपका यहाँ पर एक आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। चलिए हम अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न दिया गया है, जैसे कि निम्न परिपथ में आर के मान की गणना आपको करना है। जैसे कि यहाँ पर आपको बताना है ये इसमें रेजिस्टेंस कितना होगा। चलिए यहाँ पर हम आपको बता दें, जैसे कि यहाँ पर आपके ये दोनों सीरीज में जुड़े हुए हैं और ये आपका सत्तर वोल्ट लगा हुआ, इसमें सत्तर वोल्ट मान लो वोल्टेज जा रहा है। जैसे कि यहाँ पर हम आपको बता दें, इसमें इस फार्मूले का मान लो करेंगे किरचॉफ के नियम से, यहाँ पर इससे सॉल्व करेंगे आपका सत्रह दशमलव पाँच ओम इसका सही उत्तर हो जाएगा, जो कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा। जैसा कि यहाँ पर हम आपको बता दें, इस प्रकार आप यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं, जो कि इस प्रकार दिया गया है। चलिए अगला प्रश्न, प्रत्येक 120 ओम के 10 प्रतिरोधकों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर उनका समकक्ष प्रतिरोध क्या होगा। चलिए यहाँ पर हम आपको बताते हैं, जैसे कि यहाँ पर आपका हो जाएगा, जैसा कि चलिए सॉल्व करके यहाँ पर दिखा देते हैं, जो कि यहाँ पर आपका सीरीज क्रम में प्रतिरोध जो होता है, यानी आपका जितने प्रतिरोध है उनको गुणा कर दें जितने का प्रतिरोध है जी, इस प्रकार यहाँ पर करेंगे तो आपका एक दशमलव दो किलो ओम ये इसका सही उत्तर हो जाएगा, जो कि option number C right answer है। सीरीज के लिए यही पर हो, यही होता है, जो कि आप जानते हैं। यानी अगर सिंपल से अगर जोड़ना चाहे तो यहाँ पर R one plus R two, R one plus R two इस प्रकार कर सकते हैं, या तो आप आर इंटू एन से गुणा कर सकते हैं, जो कि आपका यहाँ पर अगर समान है तो ये वाला फार्मूला आपका लग जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हम आपको बता देते हैं, जैसे कि आकृति के आधार पर सही विकल्प का चयन कीजिए। यहाँ पर हम आपको बता दें जो यहाँ पर रेजिस्टेंस लगे हुए हैं इसमें आपको बताना है कौन सा इसमें सही होगा। चलिए विकल्प के माध्यम से आपको बताते हैं, जैसे कि ये पूरे सर्किट में वोल्टेज आपका समान रहेगा। समांतर में दोस्तों आपको पता ही होगा जो कि वोल्टेज जो होता है समान होता है और इसमें धारा जो है बढ़ जाती है, जो कि आपको पता होना चाहिए। चलिए वोल्टेज जो इसमें समान होता है। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हम आपको बता दें, निम्नलिखित में से कौन सी प्रतिरोधक बनाने के लिए एक आदर्श सामग्री है? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर आपकी कार्बन होता है, ये इसका राइट आंसर होगा। चलिए यहाँ पर कार्बन के बारे में देखते हैं। कार्बन प्रतिरोधक बनाने के लिए एक आदर्श सामग्री कार्बन है। वह प्रतिरोधक जिसमें धारा के विरोध के लिए मुख्य रूप से कार्बन उत्तरदायी होता है, कार्बन प्रतिरोधक प्रतिरोधक कहलाता है। कार्बन प्रतिरोधक निम्न प्रकार के होते हैं, जैसे कि मोल्डेड कार्बन कंपोजिशन प्रतिरोधक और सेकंड होता है जो कार्बन फिल्म प्रतिरोधक। इस प्रकार आप जान सकते हैं। अगला प्रश्न, किसी पदार्थ के एक सेंटीमीटर की लंबाई तथा एक सेंटीमीटर अनुभागीय क्षेत्रफल के प्रतिरोध को डैश डैश कहा जाता है। सही उत्तर विशिष्ट प्रतिरोध कहा जाता है, ये इसका सही उत्तर है। जैसा कि यहाँ पर हम आपको बता देते हैं, किसी पदार्थ के एक सेंटीमीटर की लंबाई और एक सेंटीमीटर अनुभागीय क्षेत्रफल के प्रतिरोध को विशिष्ट प्रतिरोध कहा जाता है। विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता का मान चालक के पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है। इसका एसआई इकाई जो होता है ओम इंटू मीटर होता है। फार्मूला भी आप देख सकते हैं, आर बराबर रो एल अपान ए होता है, जहाँ की आर बराबर प्रतिरोध, रो बराबर विशिष्ट प्रतिरोध, एल बराबर चालक की लंबाई, ए जो है आपका चालक का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल होता है। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है जो कि इस प्रकार का है, जैसे कि हम देखते हैं संपीड़ित कार्बन पाउडर और एक उपयुक्त रेसिन बंधक युक्त प्रतिरोधी को डैश डैश कहा जाता है। सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर कार्बन कंपोजिशन प्रतिरोधक यानी कार्बन कंपोजिशन रजिस्टर, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर संपीड़ित कार्बन पाउडर और एक उपयुक्त रेजिन बंधक युक्त कार्बन को कार्बन कंपोजिशन प्रतिरोध कहा जाता है। कार्बन प्रतिरोध एक ओम से लेकर 20 मेगा ओम तक तथा एक बटे आठ वाट से लेकर दो वाट तक बनाए जाते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है जो कि सिरेमिक केशिका पाइप पर हाइड्रोकार्बन वाष्प जमा कर बनाए जाने वाले निम्नलिखित में निम्नलिखित प्रकार के प्रतिरोधक में एक पहचान करना है आपको। जैसे कि इसका सही उत्तर हो जाएगा जैसे कि फिल्म कार्बन प्रतिरोधक राइट आंसर है। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न की तरफ चलते हैं जो कि आपका अगला प्रश्न दिया गया है। यहाँ पर एक बैटरी 20 ओम के प्रतिरोध से जुड़ी हुई है, और यदि जीरो दशमलव सात पाँच एम्पियर की धारा उत्पन्न की जानी है तो बैटरी का विद्युत वाहक बल कितना होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर हम आपको बता दें, फार्मूला आपका होता है जैसे कि V बराबर I R, I R formula होता है। यहाँ पर फार्मूले पर मान रखेंगे और इसे गुणा कर देंगे तो आपका यहाँ पर आंसर निकल कर आ जाएगा, जो कि आपका आंसर आएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए पंद्रह वोल्ट राइट आंसर है। जैसा कि यहाँ पर आप इस प्रकार देख सकते हैं, इस प्रकार आपको गुणा भाग जो है कर लेना है। अगला प्रश्न, साठ वाट और चालीस वाट के दोनों लैंपों का वोल्टेज निर्धारण समान होता है तो चालीस वाट, चालीस वाट लैंप का प्रतिरोध क्या होगा। चलिए इस, इसको हम बताते हैं। जैसा कि इसका राइट आंसर हो जाएगा साठ वाट लैंप से ज़्यादा, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए, जो कि इस प्रकार आपका जुड़ा हुआ श्रेणी, श्रेणी क्रम में फार्मूला होता है आपका वी डब्ल्यू बराबर वी आई या वी स्क्वायर अपान आर होता है। चलिए यहाँ पर हम आपको बता दें साठ वाट एवं चालीस वाट में चालीस वाट लैंप का प्रतिरोध साठ वाट से अधिक होगा, जो कि इस प्रकार आपको पता होना चाहिए। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, यदि आर वन एक किलो ओम है और are to चार किलो ओम हो तो निर्गम आउटपुट वोल्टता ज्ञात करने के लिए निवेश इनपुट वोल्टता दस वोल्ट है, तो आपको यहाँ पर बताना है, निकालना है। जैसा कि यहाँ पर हम इसे सॉल्व करते हैं, जैसा कि सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार हम आपको बता देते हैं। इसमें आ-, आपका दोनों का अनुपात निकालना, फिर बाद में इसे सॉल्व करेंगे तो आपका आठ वोल्ट राइट आंसर हो जाएगा, जो कि यहाँ पे आप, यहाँ पर आप सॉल्व कर सकते हैं। आपका ऑप्शन नंबर ए आठ वोल्ट सही उत्तर होगा। चलिए देखते हैं यहाँ पर वोल्टता विभाजन के सापेक्षता द्वारा समझा जा सकता है। वोल्टता, वोल्टता पात का अनुपात प्रतिरोध के मान के सापेक्ष परिभाषित है। इस प्रकार आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। चलिए हम अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, जो कि हमारा अगला प्रश्न दिया गया है, किसी बिंदु पर बीस, बीस वोल्ट विभव है और अनंत से इस बिंदु तक जीरो दशमलव पाँच कूलाम का आवेश लाने के लिए किया गया कार्य आपको बताना है। जैसे कि यहाँ पर हम आपको बता देते हैं V बराबर W अपान क्यू होता है, W अपान क्यू होता है। इस प्रकार यहाँ पर फार्मूले पर मान रख सकते हैं, जैसे कि V बराबर W अपान क्यू यहाँ पर आपको निकालना है। जैसे कि V बराबर W अपान क्यू होता है तो यहाँ पर हमें क्या निकालना है, यहाँ पर हमें W निकालना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं तिरिया गुणा करेंगे तो यहाँ पर आपका V Q यानी आपका 20 का पाँच में गुणा कर देंगे तो आपका यहाँ पर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी दस सही उत्तर होगा। चलिए इस प्रकार आप देख सकते हैं जो कि इस प्रकार किया गया है। चलिए हम अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, इतना तो आपको समझ में आता ही होगा। पावर की इकाई क्या है, सही उत्तर वाट है, ये तो आपको सभी को पता होगा। करंट की, करंट का मात्रक जो होता है एम्पियर होता है, वोल्टेज का वोल्ट होता है, आवेश का मात्रक कूलाम होता है। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है, जो कि वैद्युत संपर्कों के बीच स्पार्किंग घटाने के लिए निम्नलिखित को निर्दिष्ट कराया जाता है। सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि संपर्कों के साथ समांतर में कैपेसिटर, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए, जैसा कि दो वैद्युत संपर्कों के बीच स्पार्किंग घटाने के लिए संपर्कों के साथ समांतर में कैपेसिटर लगाया जाता है, ये आप जरूर याद रखेंगे। अगला प्रश्न, एसी परिपथ में धारा की दिशा पल पल बदलती रहती है, ये इसका सही उत्तर है, और डीसी में आपकी नहीं बदलती है, ये आप जरूर याद रखें। प्रवेशता किसका व्युत्क्रम होता है? राइट आंसर प्रतिबाधा का व्युत्क्रम होता है, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए पूरे यहाँ पर इकाई देख लेते हैं, जो कि प्रेरकत्व का मात्रक जो है हेनरी होता है, संधारित्र का मात्रक फैराडे होता है और प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, प्रतिबाधा का मात्रक भी ओम होता है, ये आप जरूर याद रखें। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, एक डीसी सर्किट में इंडक्टिव रिएक्टेंस क्या होगा? चलिए यहाँ पर आपको बताना है, जैसा कि यहाँ पर हम आपको बता दें आपका सही उत्तर हो जाएगा जो कि शून्य होगा, राइट आंसर है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, जो कि यहाँ पर हम आपको बता दें, जैसे कि सीरीज यानी श्रृंखला आरएलसी सर्किट में प्रतिबाधा की गणना करने का सूत्र यहाँ पर आपको बताना है। जैसा कि यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर बी, जो कि जेड बराबर रूट में R R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर, ये आपको जरूर याद रखना है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है, विरोध का वह कौन सा रूप है जो इलेक्ट्रॉनिक घटकों को धारिता या प्रेरकत्व के कारण एसी पारित होने के लिए प्रदर्शित करता है? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए प्रतिघात रिएक्टेंस, ये इसका राइट आंसर है। चलिए यहाँ पर आपको बता देते हैं, एसी परिपथ में धारिता और प्रेरकत्व के कारण उत्पन्न अवरोध प्रतिघात रिएक्टेंस व इसका मात्रक जो होता है ओम होता है। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, यदि वोल्टेज समान रखते हुए आवृत्ति को 10 हर्ट्ज से लेकर 100 हर्ट्ज तक बढ़ता, बढ़ा, बढ़ता है तो आपूर्ति जुड़ी कॉइल का यांत्रिक प्रतिवाह कितना होगा? चलिए यहाँ पर हम इसे सॉल्व करते हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन के माध्यम से, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सेल प्रोपोर्शनल एफ होता है, तो यहाँ पर आपकी फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है, तो यहाँ पर एफ टू आपकी 100 हो जाएगी, जो कि दोगुना हो जाएगी। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा, जो कि राइट आंसर है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न की तरफ देखते हैं, जो कि आपका अगला प्रश्न दिया गया है यहाँ पर, जैसा कि आप देख सकते हैं एक 10 ओम प्रतिरोधक तथा एक 5 ओम प्रतिरोधक को किसी डीसी वोल्टेज स्रोत के समांतर के रूप में जोड़ा गया है। प्रतिरोध वोल्टेज स्रोत से अतिरिक्त आहरित कुल विद्युत धारा 15 एम्पियर है, तो 5 ओम प्रतिरोधक से होने हो मतलब होकर जाने वाली धारा कितनी होगी। चलिए इसे सॉल्व करते हैं, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार इसे सॉल्व करेंगे, जो कि 10 ओम और 5 ओम यहाँ पर 15 एम्पियर की धारा जो जा रही है। तो इसे सॉल्व करेंगे करंट डिवाइडर रूल के नियम के अनुसार यहाँ पर 5 ओम प्रतिरोधक में धारा जो है आपकी यहाँ पर इस इसमें रखेंगे तो आपका यहाँ पर 10 एम्पियर सही उत्तर होगा। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है ये प्रश्न तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है, जैसे कि यहाँ पर देखते हैं, जैसे कि आपको दिया गया है, आपको बताना अगर ए और बी के बीच प्रभावी प्रतिरोध 50 ओम है तो प्र, प्रतिरोध आर का मान ज्ञात करना है। जैसे कि यहाँ पर आपको ये आर का प्रतिरोध बताना है। जैसे कि दिया गया यहाँ पर ये दोनों समांतर में दिए गए, फिर इसके साथ सीरीज में जोड़ देंगे तो फिर इसके साथ इसके साथ समांतर में जोड़ देंगे, तो इस प्रकार यहाँ पर निकाल सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं आपका इस प्रकार निकालेंगे तो यहाँ पर आपका जो मान निकल कर आएगा जो कि आर बराबर बीस होगा, जो कि यहाँ पर इस ऑप्शन में यहाँ पर दिया नहीं है, इसलिए यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। इस प्रकार आप सॉल्व जरूर करना, अगर सॉल्व करके बताएंगे तो आपका क्या इतना आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आप जरूर बताना। चलिए, एक समांतर प्लेट संधारित्र में यदि प्लेट के क्षेत्रफल को दो गुना और परावैद्युतांक को आधा करें तो क्या होगा? धारिता में कोई परिवर्तन नहीं होता है, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राथमिक सेल है? आपको बताना है इसमें प्राथमिक सेल कौन सा है। सही उत्तर आपका हो जाएगा, जैसा कि यहाँ पर हम आपको बता दें option number B mercuric oxide right answer है। चलिए देखते हैं यहाँ पर मर्क्यूरिक ऑक्साइड एक प्रकार का शुष्क सेल है जिसमें इलेक्ट्रोलाइट के रूप में पोटेशियम हाइड्रोक्साइड यूनिट के रूप में जिंक व कैथोड के रूप में मर्क्यूरिक ऑक्साइड का उपयोग किया जाता है। ये आप जरूर याद रखें। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस सेल का लेक्लांसी सेल के नाम से भी जाना जाता है? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि carbon zinc cell right answer है। चलिए देखते हैं यहाँ पर जो कि इसका एनोड कार्बन तथा कैथोड जिंक का बना हुआ होता है, अतः इसे कार्बन जिंक सेल के रूप में भी जाना जाता है। इसमें अमोनियम क्लोराइड का उपयोग विद्युत अपघट्य के रूप में किया जाता है, आप इसे जरूर याद रखें। अगला प्रश्न, किस प्रकार के प्राथमिक सेल नकारात्मक इलेक्ट्रोड के लिए जिंक कंटेनर और सकारात्मक इलेक्ट्रोड के लिए मैंगनीज डाइऑक्साइड सिलेंडर का उपयोग करती है? सही उत्तर एल्कलाइन सेल, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए देख लेते हैं फिर से पूरी जानकारी, जो कि एल्कलाइन सेल में ऋणात्मक इलेक्ट्रोड को जिंक व धनात्मक टर्मिनल को मैंगनीज डाइऑक्साइड का बना हुआ होता है। इस सेल में विद्युत अपघट्य के रूप में पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग किया जाता है। यह एक प्राथमिक सेल है। बाकी ये आपके सारे जो हैं ये सेकेंडरी सेल होते हैं, आप इसे भी जरूर याद रखें। अगला प्रश्न, शुष्क सेल में क्रमशः धनात्मक इलेक्ट्रोड डेड डैश से बना होता है और ऋणात्मक इलेक्ट्रोड डेड डैश से बना होता है। आपको बताना है जो धनात्मक किसमें होता है, किससे बना होता है। चलिए यहाँ पर हम आपको बता दें, जो धनात्मक इलेक्ट्रोड होता है वो आपका कार्बन का बना होता है और ऋणात्मक इलेक्ट्रोड जो होता है वो जिंक का बना होता है। इतना तो आपको याद रखना ही चाहिए। अगला प्रश्न एक बार फिर से दोहरा देते हैं ताकि आपको हमेशा के लिए याद हो जाए। इस सेल का धनात्मक इलेक्ट्रोड कार्बन व ऋणात्मक इलेक्ट्रोड जिंक का बनाया जाता है। इस सेल को अंकित वोल्टेज एक दशमलव पाँच वोल्ट होता है। यह प्राथमिक सेल होता है। अगला है, लेड एसिड सेल की तुलना में निकिल लोहे से, से बने सेल डेड डैश होता है। सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि दक्षता इसकी कम होती है, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि यहाँ पर पूरी जानकारी फिर से देखते हैं, जो कि लेड एसिड सेल की तुलना में निकिल आयरन से बने सेल की दक्षता कम तथा विद्युत वाहक बल भी कम होता है। लेड एसिड सेल का विद्युत वाहक बल दो दशमलव दो वोल्ट और जबकि निकल आयरन सेल का विद्युत वाहक बल एक दशमलव दो वोल्ट से लेकर एक दशमलव पाँच वोल्ट होता है। आप इसे भी जरूर याद रखें। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, निम्नलिखित कारणों में से किस किसी एक कारण जोड़ों के ढीलेपन से बचने के लिए ब्रिटानिया जोड़ को सोल्ड करना अनिवार्य है, उस कारण को पहचानना है आपको। जैसा कि यहाँ पर हम आपको बता दें, इसका सही उत्तर हो जाएगा वातावरण में परिवर्तन और कंपन के कारण, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए यहाँ पर पूरी जानकारी देखते हैं यहाँ पर, और आपको यहाँ पर पूरा जोड़ के बारे में पूरी जानकारी बता देते हैं। जैसा कि वातावरण में परिवर्तन और कंपन के कारण ब्रिटानिया जोड़ का सोल्ड करना अनिवार्य होता है। इस प्रकार के जोड़ के तारों को अथवा केबल के चालकों में एक दूसरे से समांतर व सटा कर रखा जाता है और संपर्कित सिरों को दो से तीन सेंटीमीटर समकोण पर मोड़ दिया जाता है। अब दोनों तारों पर एक तीसरा तार लपेटकर जोड़ कर तैयार किया जाता है, जो कि इस प्रकार आप देख सकते हैं। और यह जो जोड़ होता है मजबूत होता है और सिरों पर ही लाइन पर तनन दाब सह सकता है, ये आप जरूर याद रखें। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न बिल्कुल आसान है, आपको बताना है। जैसा कि यदि तीन प्रतिरोध समांतर में लगे हुए हैं तो कुल प्रतिरोध आपका आरटी कितना होगा। जैसा कि यहाँ पर हम आरटी की बात करें तो यहाँ पर आपका सिंपल सा फार्मूला होता है, जो कि वन अपान आर टी बराबर one upon R one plus one upon R two plus इस प्रकार निकालते हैं। तो यहाँ पर आर टी निकालेंगे तो आपका यहाँ पर यही निकल कर आ जाएगा, जो कि आपको जानना बेहद ज़रूरी है। और सीरीज में होता तो सिंपल सा जोड़ लेते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, जो कि सीरीज के लिए आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, यदि एक आई यानी एम्पियर में धारा और आर ओम के प्रतिरोध है तो तथा सेकंड में समय तो ऊष्मा कितनी होगी। फार्मूला आपका होता है एच बराबर आई स्क्वायर आर टी बटे चार दशमलव एक आठ कैलोरी द्वारा यहाँ पर आप देख सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, डेड डैश से अधिक विद्युत धारा धारा वाले बिजली के झटके से त्वचा जल जाएगी। सही उत्तर आपका हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पर हम आपको बता दें जो कि 200 मिली एम्पियर, दोस्तों यहाँ पर 50 से अधिक हो जाती है, लेकिन यहाँ पर ये आंसर इसमें विभाग में माना गया था, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा। 10 से भी आपकी दर्दनाक झटका लगता है, 10 एम्पियर से भी अधिक। चलिए पूरी जानकारी बता देते हैं। 200 मिली एम्पियर की अधिक धारा वाले बिजली के झटके से त्वचा जल जाती है, जल क्या मृत्यु हो जाती है। इस प्रकार के प्रश्नों से जिन विकल्पों की सर्वाधिक मात्रा दी जाए वही विकल्प उपयुक्त होता। और 10 मिली एम्पियर से मनुष्य को दर्दनाक झटका लगता है, अर्थात धारा का विभव प्रभाव महसूस होता है। अगला है, यदि डेड डैश की धारा मानव शरीर से होकर प्रवाहित होती है तो इसका प्रभाव श्वसन समस्या के रूप में परिलक्षित होगा। सही उत्तर आपका हो जाएगा, जो कि यहाँ पर हम आपको बता दें ऑप्शन नंबर डी 20 मिली एम्पियर से 30 मिली एम्पियर, ये इसका सही उत्तर होगा। <coughs> चलिए अगला प्रश्न की तरफ चलते हैं। विद्युत आघात के पश्चात पश्चात सबसे पहले क्या किया जाना चाहिए? सही उत्तर, जिस विद्युत स्रोत से संपर्क छूटे या सुनिश्चित करना चाहिए, ये आपको करना चाहिए, इसका सही उत्तर है। चलिए फिर से एक बार बता देते हैं, विद्युत आघात के पश्चात सबसे पहले यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि विद्युत संपर्क विच्छेद हुआ या नहीं। अगर नहीं हुआ तो आपको वहाँ पर मेन सप्लाई ऑफ कर देना चाहिए और जिससे जान माल का खर्चा कम रहे। <coughs> अगला प्रश्न, बिजली का काम करते समय निम्न में से किसका पालन नहीं किया जाता है? सही उत्तर यहाँ पर आपका हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पर हम आपको बता दें, गीले हाथ से काम नहीं करना चाहिए, आपको राइट आंसर है। जैसे बिजली का काम करते समय कभी भी गीले का गीले हाथ से काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि भीगे हुए हाथ द्वारा धारा का अत्यंत न्यून प्रतिरोधी मार्ग मिल जाता है, जो त्वरित उच्च मान की धारा प्रवाह कर देता है। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित विकल्पों में से उस निर्देश का चयन करें जो विद्युत अग्नि को संदर्भ में गलत है। चलिए इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा, जब आप भय संकेत सुनेंगे तो पंखे परिसंचारित एयर सर्कुलेटर बंद ना करें, ये आपका सही उत्तर होगा। यही आपका गलत है। बाकी आपका यहाँ पर यदि आप अग्निशामक दल में शामिल नहीं है तो परिसर से बाहर निकल जाएं, और जब आप अलार्म सिग्नल सुने तो सभी मशीनरी और बिजली बंद कर दें। भय संकेत अलार्म बजाएं, ये सभी आपके सही हैं, जबकि ऑप्शन नंबर ए आपका गलत है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, जो कि अगला प्रश्न आपका दिया गया है जो कि मशीन से है। किसी प्रेरण मोटर यानी इंडक्शन मोटर के स्टार्ट करते समय वोल्टेज को कम करने के लिए किस प्रकार का स्टार्टर प्रयोग किया जाता है? सही उत्तर आपका star delta starter right answer होगा।
चलिए यहाँ पर पूरी जानकारी हम आपको बताते हैं, जैसा कि इस प्रकार है। किसी इंडक्शन मोटर को स्टार्ट करते समय वोल्टेज को कम करने के लिए स्टार डेल्टा स्टार्टर का प्रयोग किया जाता है और इंडक्शन मोटर स्टार्टिंग में अत्यधिक धारा लेती है, जिससे लाइन वोल्टेज में अत्यधिक गिरावट आता है। इस वोल्टेज ड्रॉप को कम करने के लिए स्टार डेल्टा स्टार्टर का प्रयोग किया जाता है। स्टार डेल्टा स्टार्टर मोटर को पहले स्टार में संचालित करता है, इसके बाद प्रत्येक वाइंडिंग को वी एल बटे रूट यानी लाइन वोल्टेज प्राप्त होता है। इस प्रकार प्रारंभ में मोटर को कम वोल्टेज पर प्रचालित किया जाता है, फिर जिससे स्टार्टिंग विद्युत धारा का मान कम हो जाता है और मोटर पूर्ण गति पर कर लेती है, उसे डेल्टा में संयोजित कर दिया जाता है। यानी दोस्तों आपको पहले स्टार में चलाना चाहिए, फिर बाद में जब उसकी गति पूर्ण हो जाती तो आपको डेल्टा में कर देना चाहिए। इस इसमें से आपका मान लो आपका जो धारा इसमें से स्टार डेल्टा स्टार्टर से कम होती है। चलिए अगला प्रश्न, और एक आपका जो डीओएल स्टार्टर होता है उसमें से धारा बिल्कुल भी कम नहीं होती है। 230 वोल्ट एसी 5 एम्पियर धारा और 30 डिग्री के लैग वाली एक प्रणाली के लिए प्रतिघाती शक्ति ज्ञात करना है आपको। जैसा कि यहाँ पर हम आपको बता देते हैं, जो कि इस प्रकार दिया गया फार्मूला देख सकते हैं, प्रतिघाती शक्ति बराबर क्यू बराबर वी आई साइन फाई होता है। फार्मूला पर पूरा मान रखेंगे आप, सॉल्व करेंगे, आपका 575 वी ए आर इसका सही उत्तर होगा। दोस्तों कैलकुलेशन आपको खुद से करना है, जो कि हम आपको बता रहे हैं सिंपल सा। अगला है लाइन वोल्टेज का क्या अर्थ है, सही उत्तर आपको बताना है। इसमें लाइन वोल्टेज का अर्थ आपको बताना है, क्या अर्थ है। सही उत्तर आपका हो जाएगा जैसे कि यहाँ पर किन्हीं दो फेजों के बीच उपलब्ध वोल्टेज, ये इसका सही उत्तर होगा, जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं आप। चलिए, जैसा कि लाइन वोल्टेज आपकी स्टार में जो है फेज वोल्टेज के रूट थ्री गुना होती है और इसमें जो है डेल्टा में है आपकी लाइन वोल्टेज फेज वोल्टेज के बराबर होती है। अगला है, जैसा कि कुचालकों में ऊर्जा अंतराल क्या है, सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर ए उच्च होता है, ये इसका सही उत्तर है। चलिए पूरी जानकारी आपको बताते हैं। ऊर्जा अंतराल वास्तव में वैलेंस बैंड तथा इंडक्शन बैंड के मध्य का अंतराल है। यह मान चालकों हेतु शून्य रहता है क्योंकि चालकों के दोनों बैंड परस्पर छादित रहते हैं, जबकि कुचालकों में यह मान पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट से अधिक तथा अर्धचालकों में एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। ऊर्जा अंतराल की इकाई इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है जो कि यहाँ पर हम देखते हैं कुचालकों के लिए ऊर्जा बैंड का अंतराल आकार डैश डैश से परिसीमा में होता है। अभी हमने आपको बताया जो कि तीन से छः यानी आपका इससे ऊपर ही होता है, ये इसका सही उत्तर होगा। कुचालकों के लिए ऊर्जा बैंड अंतराल का आकार तीन से छः की परिसीमा में होता है। इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या नगण्य अथवा नहीं के बराबर होती है। सामान्य स्थिति में इसमें विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है। उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं अभ्रक, कांच, एस्बेस्टॉस आदि होते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका इस प्रकार का दिया गया है, जो कि आपको यहाँ पर बताना है, इनका मिलान करना है फर्स्ट और सेकंड को। जैसे कि तांबा जो है आपका अच्छा चालक होता है, इस प्रकार मिलाएंगे। यहाँ पर हम आपको बता दें जर्मेनियम जो होता है आपको अर्धचालक होता है, और जो लवण होता है आपका यहाँ पर आपको बता दें जो कि विद्युत अपघट्य चालक होता है, और फेरो निकिल मिश्र धातु जो होती है आपकी प्रतिरोध इसका हो जाएगा। जो कि यहाँ पर हम आपको आंसर बताएं तो आपका यहाँ पर देख सकते हैं, मिला लें यहाँ पर फर्स्ट का थर्ड में और दूसरा जो है दूसरा का जो यहाँ पर देख सकते हैं दूसरा का जो आपका यहाँ पर दूसरे में ही है, जर्मेनियम का चौथे में है और फेरो निकिल मिश्र धातु का यहाँ पर प्रतिरोध, यानी आपका यहाँ पर राइट, राइट आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर होगा। चलिए, जैसा कि तांबा अच्छा चालक है और लवण विलयन विद्युत अपघट्य इलेक्ट्रॉइड पदार्थ है और जर्मेनियम अर्धचालक पदार्थ होता है, आप इसे जरूर याद रखें। अगला है, चलिए यहाँ पर आपको इसकी पूर्ति करना है कि आपको इसमें क्या-क्या आंसर दिया है। चलिए, जैसा कि यहाँ पर धातु में डेड डैश ऊर्जा अंतराल और अर्धचालक में डेड डैश ऊर्जा अंतराल और कुचालकों में ऊर्जा अंतराल होता है। जैसे कि धातु में जो ऊर्जा अंतराल होता है, यहाँ पर हम आपको बता दें धातु में जो ऊर्जा अंतराल होता है वो आपका धातु में जो ऊर्जा अंतराल होता है वो गैर विद्यमान ऊर्जा अंतराल और अर्धचालकों में जो है ऊर्जा अंतराल होता है वो आपका निम्न होता है, और अंत यहाँ पर अंतराल और कुचालकों में जो ऊर्जा अंतराल होता है वो आपको यहाँ पर हम आपको बता दें जो कि यहाँ पर उच्च होता है, यहाँ पर आप जरूर याद रखिए, यानी आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पर एक बार फिर से बता देते हैं, धातु में ऊर्जा अंतराल और विद्यमान होता है, अर्धचालकों में निम्न ऊर्जा अंतराल और कुचालकों में उच्च ऊर्जा अंतराल होता है, आप इसे जरूर याद रखें। अगला प्रश्न, क्रोमियम प्लेट के लिए परिवर्तन गुणांक डैश डैश के बीच होता है, सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जीरो दशमलव पाँच पाँच और जीरो दशमलव छः जीरो, ये इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, एक पीएन जंक्शन बर्ताव करती है, राइट आंसर आपका है जो कि यहाँ पर यहाँ पर यूनिडायरेक्शनल स्विच, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न, यहाँ पर आप देख भी सकते हैं जो कि इस प्रकार दिया गया है, जो कि यहाँ पर हम आपको बता देते हैं, जैसे कि पीएन जंक्शन जर्मेनियम या सिलिकॉन अर्धचालकों अर्धचालक पदार्थों से बनाया जाता है। इसकी दो अभिनति होती है, अग्र अभिनति जिसमें धारा का चालन होता है, तो पश्च अभिनति जिसमें सूक्ष्म विद्युत धारा माइक्रो एम्पियर में बहती है। यह एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है। अगला है, दोहरी पाई फिल्टर सर्किट में ऊर्मिका को कम करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले कंडक्टरों की संख्या कितनी होती है? सही उत्तर आपका जो कि दो होता है, सही उत्तर होगा।
चलिए यहाँ पर पूरी जानकारी देखते हैं, जो कि दोहरी पाई फिल्टर भूमिका को कम करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले इंडक्टरों की संख्या दो होती है। पाई फिल्टर के इनपुट साइड में एक शंट संधारित्र तथा परिपथ में एक श्रेणी में एक इंडक्टर के बाद और एक शंट संधारित्र यानी कैपेसिटर जुड़ा हुआ होता है। और इस फिल्टर की परिपथ में आकृति ग्रीक जो अक्षर है पाई के समान होती है, अतः इसे पाई फिल्टर कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, डायोड का अग्रदिश अग्रदिश प्रतिरोध है, सही उत्तर कम है, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए पूरी जानकारी देख लेते हैं। यहाँ पर डायोड का अग्रदिश प्रतिरोध कम होता है, फॉरवर्ड बायस स्थिति में पोटेंशियल बैरियर की चौड़ाई घट जाती है और जिससे कि डायोड का प्रतिरोध कम हो जाता है तथा जिसके कारण धारा प्रवाह प्रारंभ हो जाता है और फॉरवर्ड बायस में सूक्ष्म परिवर्तन से फॉरवर्ड धारा में अत्यधिक परिवर्तन होता है। धारा में परिवर्तन चर घातांकी होते हैं। अर्धचालक डायोड का फॉरवर्ड प्रतिरोध कम से कम पाँच ओम होता है। ये पूरी जानकारी आप जरूर याद रखें और एक बार अपने से भी जरूर पढ़ लें। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न जो कि थोड़ा धुंधला दिखा रहा, कोई बात नहीं, हम आपको पढ़ के बता देते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपका दिया गया है, जैसे कि भूमिगत केबल बिछाने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का प्रयोग नहीं किया जाता है। आपको यहाँ पर बताना है कि भूमिगत केबल बिछाने के लिए किस विधि का उपयोग नहीं करते हैं। जैसे कि ऑप्शन नंबर एक आपका दिया गया ठोस प्रणाली द्वारा बिछाना, क्या इसका करना चाहिए कि नहीं, सीधे सीधे बिछाना और प्रणाली में सम्मिलित करके बिछाना, न्यूट्रल नेटवर्क द्वारा बिछाना। आपको यहाँ पर बताना है चारों ऑप्शन में क्या सही है। जैसे कि सही उत्तर आपका हो जाएगा न्यूट्रल नेटवर्क द्वारा बिछाना, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए आपको इसमें परेशानी हो रही होगी, चलिए हम यहाँ पर इस स्लाइड को छोड़ देते हैं। जैसे कि अगला प्रश्न, भूमिगत केबल की विफलता का क्या कारण है? सही उत्तर नमी इंसुलेशन में प्रवेश करती है, ये इसका सही उत्तर है। जैसा कि भूमिगत केबल में इंसुलेशन में नमी प्रवेश करने पर इंसुलेशन खराब हो जाती है और इसके लिए इंसुलेशन के लिए ऊपर लेड या एल्युमिनियम का धात्विक कवच की परत चढ़ाई जाती है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक केबल में जमीन के तार का सही लेबलिंग नहीं है? सही उत्तर आपका हो जाएगा एक्स जी, ये नहीं आपकी जो कि आपका जी होता है, डब्ल्यू अपान जी होता है, ग्राउंड के साथ ये सभी होते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, भूमिगत केबल प्रणाली के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? जैसा कि आपको बताना है इसमें कौन सा सही नहीं है। जैसा कि यहाँ पर हम आपको बता देते हैं उच्च रख रखाव ये आपका सही नहीं है, जबकि आपकी बाकी सभी ऑप्शन सही हैं। चलिए, जैसा कि भूमिगत केबल प्रणाली में मुख्य बिंदु जैसे कि स्थापित लागत अधिक होती है, तूफान का तड़ित द्वारा कम प्रभाव होता है और रख रखाव लागत निम्न होती है। वोल्टता नियमन बेहतर होता है क्योंकि इसमें प्रेरणिक हानियाँ कम होती हैं तथा केबल में प्रेरणा का मान निम्न तथा संधारित्र का मान उच्च होता है। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, भूमिगत केबल में वार्निश युक्त कैम्ब्रिक डेड डैश से संचेतित डेड डैश से विलेपित होता है। सही उत्तर सूती कपड़े से संश्लेषित और वार्निश से विलेपित होता है। चलिए यहाँ पर हम आपको बता देते हैं जो कि भूमिगत केबल में वार्निश कैम्ब्रिक सूती कपड़े से संश्लेषित और वार्निश से विलेपित होता है। भूमिगत केबल का कैरेक्टरिक इम्पीडेंस 50 ओम रहता है। साथ ही ज्ञात रहे यह मान लंबाई पर निर्भर नहीं करता है। भूमिगत केबल व्यवस्था ओवरहेड सिस्टम की तुलना में होती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, बाई स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर के संबंध में इसमें कौन सा सही है? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर हम आपको बता दें ऑप्शन नंबर सी, यह एक ट्रिगर ऑसिलेटर होता है, राइट आंसर है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है जो कि किसी ऑसिलेटर में दोलन बनाए रखने के लिए आवश्यक शर्त क्या है? सही उत्तर जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी, खुला पास लब्धि यानी ओपन लूप गेन एकक होनी चाहिए और फीडबैक धनात्मक होनी चाहिए, ये आपका सही उत्तर है। चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं किसी ऑसिलेटर में दोलन बनाए रखने के लिए खुला लब्धि पास एकक होनी चाहिए, फीडबैक धनात्मक होना चाहिए, जो कि लब्धि गेन बराबर ए बटे one minus A into beta, ये आप जरूर याद रखें, जैसा कि इसका डायग्राम भी आप देख सकते हैं। अगला है, केबलों के विद्युत रोधन पदार्थ में इनमें से क्या गुण नहीं होना चाहिए? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर आर्द्रता नहीं होनी चाहिए, जबकि आपकी कठोर होना चाहिए, लचीला होना चाहिए, अम्ल सहाय या अम्ल रोधी होनी चाहिए, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न, अगले प्रश्न जाने से पहले इसकी पूरी व्याख्या देख लेते हैं। केबल के विद्युत रोधन पदार्थ में आर्द्रता ग्राही गुण नहीं होना चाहिए, अर्थात नमी का कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। केबल कठोर, लचीला, अम्लसह का अम्लरोधी होना चाहिए। विद्युत रोधन पदार्थ के रूप में रबर, पेपर, प्लास्टिक, वार्निश आदि प्रयोग किया जाता है। अगला है, भूमिगत नलिकाओं में तार लगाने यानी कंड्यूट पाइप वायरिंग का दूसरा नाम क्या है? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर option number B duct wiring या कंसील्ड वायरिंग सही उत्तर होगा। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर भूमिगत नालिकाओं में तार लगाने यानी कंड्यूट पाइप वायरिंग का दूसरा नाम डक्ट वायरिंग या कंसील्ड वायरिंग है। यह दीवारों में लगाई जाती है जो कि जल, प्रकाश आदि से सुरक्षित रहती है। अगला प्रश्न, किसी किस वायरिंग में तीन लैंप जलाने के लिए चलाने के लिए केवल तीन स्विचों में से दो स्विच की आवश्यकता होती है, मतलब दो टू वे स्विच की आवश्यकता होती है। सही उत्तर आपका यहाँ पर सिंपल सा है जो कि यहाँ पर आपका हो जाएगा गो डाउन वायरिंग, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, गोडाउन वायरिंग में एक स्विच ऑन करने पर पहला प्रकाश देने लगता है, दूसरा स्विच ऑन करने पर पहला बंद और दूसरा प्रकाश स्विच चालू हो जाता है। इस कारण गोडाउन वायरिंग में ऊर्जा की बचत के लिए प्रयोग किया जाता है। जिन्हें जीने सीढ़िया की वायरिंग का प्रयोग बल्ब को दो जगह से ऑन या ऑफ किया जाता है और प्रथम वन वे स्विच, बाकी सब टू वे स्विच होता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया जो कि नीचे दिए गए दिखाए गए तारों के प्रकार में किस प्रकार का लागू किया गया है। सही उत्तर आपका हो जाएगा, जैसा कि यहाँ पर हम आपको बता दें, option number A hostel wiring right answer है। चलिए, आपको वायरिंग का डायग्राम पूरा आना चाहिए और आपको जैसा कि यहाँ पर आप pgcil का एग्जाम देने जाएंगे तो वहाँ पर आपका स्किल टेस्ट है, तो स्किल टेस्ट में आपका पूछा जा सकता है, इसलिए आपको ये पूरे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए। जैसा कि अगला प्रश्न आपका दिया गया है, ऐसे स्विचों की कि, कितनी संख्या होती है जिनकी उपयोग सीढ़ी के लाइटिंग सर्किट के लिए उपयोग किया जाता है और उनका प्रकार क्या है। सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर सी दो तरफा स्विच, ये इसका दो दो तरफा स्विच, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए देख लेते हैं सीढ़ियों के लिए सीढ़ियों के लिए प्रयुक्त मध्यवर्ती स्विच में दो दो तरफा स्विच का उपयोग किया जाता है। एक लैंप दो या दो से अधिक स्थानों से नियंत्रित करने के लिए प्रथम व अंतिम दो तरफा स्विच और बीच में इंटरमीडिएट स्विच का प्रयोग हम करते हैं। अगला प्रश्न, द्विमार्गी यानी टू वे स्विच के लिए किस प्रकार की वायरिंग की आवश्यकता होती है? राइट आंसर आपका जो कि यहाँ पर एक स्थान से एक लैंप के द्वारा नियंत्रित यानी एक स्थान से एक लैंप द्वारा नियंत्रित, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए पूरी जानकारी फिर से आपको देते हैं जो कि टू वे स्विच के लिए किस प्रकार की वायरिंग की आवश्यकता होती है। जैसा कि सीढ़ियों की वायरिंग में द्विमार्गी स्विच का उपयोग होता है, इसके अतिरिक्त बड़े हालों में द्वि यानी टू वे स्विच प्रयोग किए जाते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया जो कि इस प्रकार है, जैसे कि डीसी जनरेटर में कंपनसेटिंग वाइंडिंग प्रदान करने का प्राथमिक कारण क्या है? राइट आंसर आपका हो जाएगा जो कि क्रॉस मैग्नेटाइजिंग फ्लक्स को न्यूट्रलाइज करने के लिए, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए यहाँ पर देख सकते हैं जो कि इस प्रकार का होता है। कंपनसेटिंग वाइंडिंग का प्राथमिक उद्देश्य आर्मेचर रिएक्शन के मैग्नेटाइज घटक को न्यूट्रलाइज करना होता है। कंपनसेटिंग वाइंडिंग पोल शू पर रखी जाती है, यह आर्मेचर के सीरीज क्रम में जुड़ी होती है परंतु धारा की दिशा में विपरीत रखी जाती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका सवाल है, आपको करना है सवाल जो कि सिंपल सा है। जैसे कि यहाँ पर हम आपको बता दें 500 वोल्ट पर एक आठ पोल जनरेटर का आउटपुट 200 एम्पियर पास संयोजित आर्मेचर में 1280 कंडक्टर और 160 दिक् परिवर्तक कम्यूटेटर खंड हैं। यदि ब्रश शून्य भार उदासीन अक्ष से चार खंड अग्रवर्ती हो तो प्रतिपोल आर्मेचर विचुंबकन एम्पियर फेरों की गणना आपको करना है। चलिए यहाँ पर हम आपको सिंपल सा सॉल्व करवाते हैं, जैसे कि पूरा मान दिया गया P बराबर I बराबर Z बराबर और चालकों की खंड की संख्या पूरी दी गई है। फार्मूला आपका होता है जो कि इस प्रकार देख सकते हैं, जिससे कि आपको पहले कोण निकालना, डिग्री निकालनी, फिर आर्मेचर आर्मेचर निकालना जो कि यहाँ पर दिया गया है, फिर इसके बाद आपको सॉल्व करना है, फिर आपको यहाँ पर सिंपल सा भाग दे देंगे जो जो आएगा तो जो कि यहाँ पर देख सकते हैं आर्मेचर, यानी आपको इस प्रकार भाग दे के इसके सॉल्व करेंगे तो आपका 800 एम्पियर इसका सही उत्तर होगा, जो कि यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। उम्मीद है दोस्तों आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में नहीं आया तो आप अपने से सॉल्व कर सकते हैं और वीडियो को रोक कर भी इसमें देख सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न, फार्मूला, इस फार्मूले पर आपको पुटअप करना है और कैलकुलेशन कर लेना है, फिर आपको भाग दे देंगे तो यहाँ पर आपका सही उत्तर आ जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है, एक दूसरे से समांतर में चल रहे दिष्ट धारा शंट जनरेटर को भार को दूसरे में विस्थापित करने का सबसे सरल तरीका क्या है? सही उत्तर यहाँ पर आपका उनके उनके क्षेत्र धारा नियामक रियोस्टेट को समायोजित करना, ये इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, <coughs> डीसी जनरेटर का आर्मेचर प्रतिरोधक को क्यों बहुत कम होता है? सही उत्तर आपका है जैसे कि option number B, armature voltage path घटाने के लिए, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए, जैसा कि दिष्ट जनरेटर का आर्मेचर प्रतिरोध बहुत कम रखा जाता है, जिससे आर्मेचर वोल्टेज पाथ भी घट जाता है, लेकिन साथ ही यह भी ज्ञात रहे कि आर्मेचर प्रतिरोध के कम होने का कारण स्टार्टर प्रयोग में लिया जाता है। अगला प्रश्न, आर्मेचर रिएक्शन का प्रभाव होता है? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि option number A, electromotive force में कमी राइट आंसर है। चलिए देखते हैं यहाँ पर आर्मेचर प्रतिक्रिया के कारण मुख्य फ्लक्स में कमी आती है, जिसके फलस्वरूप विद्युत वाहक बल में कमी आती है। वास्तव में आर्मेचर फ्लक्स प्रतिक्रिया आर्मेचर फ्लक्स का मुख्य फ्लक्स पर प्रभाव होता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है जो कि यहाँ पर हम देखते हैं, जैसा कि डीसी मशीन के आर्मेचर एमएमएफ को डैश डैश वेवफॉर्म के रूप में अनुमानित किया जाता है। सही उत्तर त्रिकोणी राइट आंसर है। चलिए, जैसा कि डीसी मशीन के आर्मेचर एमएमएफ को त्रिकोणीय वेवफॉर्म में अनुमानित किया जाता है, यह कोर के सेचुरेशन हो जाने के कारण पीक पर नहीं पहुंच पाती है, इसलिए त्रिकोणीय प्रवृत्ति की होती है। अगला प्रश्न, कम्यूटेशन विद्युत धारा विद्युत प्रवाह के एक परिवर्तन में जो कि आर्मेचर में डेड डैश गुजरने का प्रभाव से होता है, सही उत्तर आपको बताना है। जैसे कि यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा एक ध्रुवक से अगले ध्रुव, ये इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, जैसे कि कम्यूटेशन के दौरान आर्मेचर कॉइल के बीच एक शॉर्ट सर्किट होता है तब क्या होगा? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी, कोई भी दो कम्यूटेटर ब्रश के साथ संपर्क में आते हैं, राइट आंसर। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, कम्यूटेशन के दौरान आर्मेचर कॉइल के बीच एक शॉर्ट सर्किट होता है जब कोई भी कम्यूटेटर ब्रश के साथ संपर्क में आते हैं। चलिए अगला प्रश्न, एसी पर डीसी मोटर चलाने के लिए आवश्यक परिवर्तन की पहचान करें। सही उत्तर कम्यूटेशन में उन्मूलन, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है, मशीन की दक्षता में वृद्धि की जा सकती है। राइट आंसर आपका हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर ए, हानियों को घटाकर हानियों को घटाकर बढ़ाया जा सकता है, राइट आंसर है। सिंपल सा है, अगर आप हानियाँ घटाएंगे तो आपकी दक्षता बढ़ेगी। जैसे कि यहाँ पर हम देखते हैं मशीन की दक्षता बराबर आउटपुट बटे इनपुट होता है। इस प्रकार की मशीन की दक्षता में वृद्धि हानियाँ कम करके की जाती है और मशीन की हानियाँ जितनी कम होगी उसकी आउटपुट उतनी ही अधिक होगा, जिसके कारण मशीन की दक्षता अधिक होती। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है, सीरीज वाइंडिंग में डीसी मोटर की स्पीड क्या है? राइट आंसर आपको सिंपल सा है, इस सीरीज के लिए तो आपको पता ही होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर हम आपको बता दें ऑप्शन नंबर सी जो कि फ्लक्स घटने के साथ बढ़ती है, सही उत्तर है। यहाँ पर देख सकते हैं जो कि इसकी जो गति होती है, यानी आपको यहाँ पर देख सकते हैं डीसी मोटर की स्पीड के लिए एन प्रोपोर्शनल विद्युत वाहक बल बटे फ्लक्स होता है। यहाँ पर आपको फ्लक्स घटाएं, फ्लक्स बढ़ाएंगे तो आपकी यहाँ पर स्पीड जो है देख सकते हैं, यहाँ पर फ्लक्स बढ़ेगा तो स्पीड घटेगी, अगर फ्लक्स यानी आपका कम होगा तो आपकी स्पीड यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि इस प्रकार दिया गया है। इस प्रकार डीसी सीरीज मोटर की गति फ्लक्स घटने से बढ़ती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है जो कि किसी शंट मोटर के सप्लाई टर्मिनलों को विपरीत कर दिया जाए तो मोटर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर, यहाँ पर हम आपको बता दें जो कि ऑप्शन नंबर डी, यह समान दिशा में चलने लगेगी, राइट आंसर है। चलिए देखते हैं यहाँ पर मोटर की घूर्णन की दिशा बदलने के लिए आर्मेचर धारा या क्षेत्र धारा किसी को एक को बदलना आवश्यक है, लेकिन सप्लाई संयोजन के बदलने से घूर्णन दिशा नहीं बदलेगी क्योंकि दोनों कुंडलों में धारा की दिशा बदल जाती है और अर्थात मोटर पहले की दिशा में ही चलती रहेगी। चारों विकल्पों में से कोई भी विकल्प आपका उपलब्ध नहीं है। यहाँ पर आपको, यहाँ पर आपका तो आंसर समान दिशा में चलेगी, राइट आंसर है। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, नीचे दी गई मोटरों के किसका नियंत्रण सबसे कमज़ोर होता है? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि सीरीज मोटर, इसका नियंत्रण जो है सबसे कमज़ोर होता है। चलिए अगला प्रश्न, एक डीसी शंट मोटर में क्षेत्र फ्लक्स और लोड नियत रखे और आर्मेचर आपूर्ति पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि की जाती है तो मोटर की गति अब क्या होगी? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि पंद्रह प्रतिशत बढ़ेगी, राइट आंसर है। एक डीसी शंट मोटर में क्षेत्र फ्लक्स और लोड नियत रखे तो आर्मेचर आपूर्ति पंद्रह प्रतिशत बढ़ वृद्धि की जाती है तो मोटर की गति पंद्रह प्रतिशत बढ़ेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपको बताना है, एक डीसी मोटर की चाल नियमन डेड डैश के रूप में दिया जाता है। सिंपल सा फार्मूला होता है no load minus full load upon full load, ये इसका ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपको बताना है, डीसी मन बिना लोड पर डीसी सीरीज मोटर की चाल डेड डैश होगी। इसमें बिना लोड पर आपकी जो सीरीज मोटर की चाल होती है वो अनंत होती है, आपको पता होना चाहिए। जैसा कि यहाँ पर हम आपको बता दें, जब DC series motor no load पर होगी तो कम करंट लेगी, यानी सीरीज मोटर नो लोड पर होगी तो कम करंट लेगी, सप्लाई से कम सप्लाई से, तथा हम जानते हैं कि जब धारा कम होगी तो फ्लक्स का मान कम होगा, और हम जानते हैं कि फ्लक्स गति के व्युत्क्रमानुपाती होता है तो मोटर अत्यंत चाल से चलना शुरू कर देगी। अगला प्रश्न, फील्ड फ्लक्स कम हो जाने पर मोटर की चाल डेड डैश हो जाएगी। सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर हम आपको बता दें ऑप्शन नंबर बी बढ़ जाएगी, राइट आंसर है। यहाँ पर देख सकते हैं जो कि इस प्रकार दिया गया, जैसा कि हम जानते हैं कि फ्लक्स चाल के विपरीत या व्युत्क्रमानुपाती होती है, इसलिए जब फ्लक्स घटेगा तो चाल बढ़ेगी। इस फार्मूले के मदद से आप देख सकते हैं जो कि N proportional one upon phi होता है, यानी फ्लक्स के व्युत्क्रमानुपाती होती है, एक धारक यानी गति के व्युत्क्रमानुपाती फ्लक्स होता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, शैथिल हानि यानी हिस्टेरिसिस लॉस इनमें से किस पर निर्भर नहीं होता है। चलिए यहाँ पर हम आपको बता देते हैं जो कि यहाँ पर आपको आवृत्ति यानी आपको जो है आयतन पर तो निर्भर करता है, आवृत्ति पर भी निर्भर करता, अधिकतम फ्लक्स घनत्व पर भी निर्भर करता है, परिवेश के तापमान पर निर्भर करता है कि नहीं, यानी आपका ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा। इसके परिवेश के तापमान पर निर्भर नहीं करता है, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसा कि यहाँ पर इसका फार्मूला भी देख सकते हैं, हिस्टेरिसिस यानी शैथिल हानि हिस्टेरिसिस हानि बराबर फार्मूला होता है, इस प्रकार यहाँ पर पूरा मान यहीं पर से दिया गया है। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है? चुम्बकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, यहाँ पर आपको बताना है, जैसे कि ऑप्शन नंबर बी ट्रांसफार्मर इसका सही उत्तर होगा। चलिए ट्रांसफार्मर के बारे में पूरी जानकारी आपको बताते हैं, जो कि ट्रांसफार्मर विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। इंडक्शन यानी प्रेरण सिद्धांत के अनुसार जब प्राथमिक वाइंडिंग में ऐसी आपूर्ति दी जाती है तो इस वाइंडिंग के चारों ओर प्रत्यावर्ती स्वभाव वाला चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। इसी चुंबकीय क्षेत्र के कारण द्वितीय वाइंडिंग में विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है और जबकि दोनों वाइंडिंग के मध्य किसी प्रकार का वैद्युतिक संबंध नहीं होता है। अगला प्रश्न, डेड डैश स्थैतिक विद्युत वाहक बल एक उदाहरण है। राइट आंसर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर ट्रांसफार्मर, ये इसका सही उत्तर होगा। ये आपकी स्थैतिक डिवाइस होती है। चलिए जैसे कि फिर से एक बार देखते हैं, ट्रांसफार्मर स्थैतिक प्रेरित विद्युत वाहक बल यानी स्टैटिक इंड्यूस्ड ईएमएफ का एक उदाहरण है। ट्रांसफार्मर एक ऐसी युक्ति है जो विद्युत ऊर्जा को एक परिपथ से दूसरे परिपथ में स्थानांतरित करती है। इसके साथ ही इस युक्ति के द्वारा वोल्टता का अपचयन एवं वोल्टता का उपचयन यानी स्टेप अप सुगमता से किया जाता है। अगला अगला पॉइंट है जैसे कि ट्रांसफार्मर केवल एसी आपूर्ति पर ही कार्य करता है और ट्रांसफार्मर अन्योन्य यानी अन्योन्य प्रेरण यानी म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। ट्रांसफार्मर आवृत्ति को स्थिर रखता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है जो कि इस प्रकार का है, जैसे कि यहाँ पर एक वितरण ट्रांसफार्मर 100 किलो वोल्ट एम्पियर मूल्यांकित किया जाता है तो कितनी अधिकतम सक्रिय शक्ति की आपूर्ति कर सकता है। सही उत्तर आपका हो जाएगा 100 किलो वाट राइट आंसर है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर एक वितरण ट्रांसफार्मर 100 किलो वोल्ट पर उसकी अधिकतम सक्रिय शक्ति 100 किलो वाट की आपूर्ति कर सकता है। सक्रिय शक्ति 100 kilo volt ampere, power factor जो है 100 किलो वाट, यह तभी संभव है जब पावर फैक्टर यूनिटी होता है। अगला प्रश्न, एक वितरण ट्रांसफार्मर समानता क्या होता है? सही उत्तर आपको बताना है, जैसे कि राइट आंसर कोर ह्रास ताम्रह्रास से कम होता है, सही उत्तर होगा। जैसा कि एक वितरण ट्रांसफार्मर समानता कोर ह्रास ताम्रह्रास से कम होता है, साथ ही ज्ञात रहे वितरक परिणामी यानी ट्रांसफार्मर आधे पूर्ण भार के लिए डिजाइन किया जाता है। अगला प्रश्न, एक डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में समानता डैश डैश होता है। सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर सी क्रोध हानियां ताम्र हानियों से कम होती है, राइट आंसर है। अगला प्रश्न, जैसा कि एक डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर समानता क्रोध हानियां ताम्र हानियों से कम होती है। थ्री फेज फोर वायर सेवाओं के लिए सबसे बेहतरीन ट्रांसफार्मर कौन सा है? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो कि डेल्टा से स्टार राइट आंसर है। चलिए देखते हैं यहाँ पर थ्री फेज फोर वायर सेवाओं के लिए ट्रांसफार्मर स्टार स्टार यानी डेल्टा स्टार का प्रयोग किया जाता है। इस संयोजन का उपयोग स्टेप डाउन हेतु किया जाता है। थ्री फेज सिस्टम में फोर वायर थ्री यानी तीन वायर फेज एवं चौथा तार न्यूट्रल होता है जो कि वितरण हेतु न्यूट्रल की उपलब्धता करता है, जो कि रिटर्न पाथ हेतु सुगमता लाता है। चलिए वितरण ट्रांसफार्मर में डेड डैश अधिकतम दक्षता होती है। वितरण ट्रांसफार्मर में जो है पचास प्रतिशत लोड पर होती है, अधिकतम दक्षता होती है। जैसे कि वितरण ट्रांसफार्मर में 50 प्रतिशत लोड पर अधिकतम दक्षता होती है। इसमें मिश्रित लोड हेतु स्टेप अप को ट्रांसफार्मर संयोजन लेते हैं। स्टार यानी डेल्टा स्टार प्रकार का होता है। अगला प्रश्न, स्टार टू स्टार ट्रांसफार्मर का तब सही ढंग से कार्य करता है जब, राइट आंसर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी लोड संतुलित हो, ये इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया जो कि इस प्रकार है, जैसे कि आपका इंग्लिश में दिया गया, आप इसे पढ़ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम देखते हैं, ब्रिज मापन तापमान नियंत्रित करना आवश्यक होता है क्योंकि तापमान के परिवर्तन होने से परिपथ में हो परिपथ में लगे प्रतिरोधों के मानों में अंतर प्राप्त होता है, जिससे मापन में सीरीज त्रुटि यानी मापन में सीरियस त्रुटि उत्पन्न हो जा सकता है। ब्रिज सर्किट में शाखाओं में प्रतिरोध होने के कारण धारा प्रवाहित होने पर हीटिंग होती है, जिससे सर्किट को तापमान बढ़ने लगता है, जिसे नियंत्रित करना अत्यंत आवश्यक होता है, नहीं तो सर्किट जल जाएगी। अगला प्रश्न, अगर वोल्टेज को एसी मेंस खुला स्विच के क्रॉस मापा जाए तो क्या होगा? एमीटर आपका जो है जीरो वोल्ट होगा, राइट आंसर है। अगला प्रश्न, अमीटर में शंट का कार्य डैश डैश है, सही उत्तर धारा को बाईपास करना, राइट आंसर है। अमीटर में शंट का कार्य धारा को बाईपास करना होता है। अमीटर धारा मापने का कार्य करता है, इसमें परिपथ श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है। अमीटर का प्रतिरोध निम्न होता है। अगला प्रश्न, ऊर्जा मापी यानी एनर्जी मीटर में फ्लक्स का परिमाण डैश डैश बदलता है, राइट आंसर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर हम आपको बता दें ऑप्शन नंबर डी, जो कि असमान धाराओं एवं वोल्टेज की वजह से राइट आंसर है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न जाने से पहले इसकी प्यारी पूरी व्याख्या देख लेते हैं। ऊर्जा मापी यानी एनर्जी मीटर में फ्लक्स परिमाण असमान धाराओं एवं वोल्टेज की वजह से बदलता है। ऊर्जा मापी एक समाकलक इंटीग्रेटिंग अवयव है। ऊर्जा मापी निम्नलिखित के मुख्य तीन भाग होते हैं, प्रचालन युक्ति, ब्रेकिंग युक्ति, रिकॉर्डिंग युक्ति, ये सभी होते हैं। अगला प्रश्न, इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट का एक उदाहरण है ampere hour meter, right answer है। अगला प्रश्न, घरेलू मिक्सर की निर्धारित शक्ति होती है सौ से छह सौ वाट, राइट आंसर है। अगला प्रश्न, घरेलू मिक्सर की निर्धारित शक्ति जो है सौ से छह सौ वाट होती है। घरेलू मिक्सर हेतु यूनिवर्सल मोटर का प्रयोग किया जाता है। यूनिवर्सल मोटरें वे मोटरें होती हैं जो प्रत्यावर्ती एवं दिष्ट धारा दोनों का कार्य करती हैं। ये घरेलू प्रयोग, प्रयोग हेतु यूनिवर्सल मोटर एकल फेज होती है। अगला प्रश्न, पिसाई करने के वाले यंत्र में ग्राइंडिंग पहियों को विपरीत दिशा में घुमाया जाता है तो क्या होगा? सही उत्तर, विपरीत वाले यंत्र के पहिए ढीले हो जाएंगे और उतर जाएंगे, ये इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न जैसा कि यहाँ पर देख लेते हैं, पिसाई करने वाले यंत्र से यदि ग्राइंडिंग पहियों को विपरीत दिशा में घुमाया जाता है तो पीसने वाले यंत्र पहिए ढीले हो जाएंगे और निकल जाएंगे, ये आप जरूर याद रखेंगे। अगला प्रश्न, एक यूनिवर्सल मोटर में अल्टरनेटिंग फ्लक्स द्वारा उत्पन्न एडी करंट क्या होगा? सही उत्तर, मोटर में अत्यधिक गर्मी उत्पन्न नहीं कर सकता, राइट आंसर है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर, एक यूनिवर्सल मोटर में अल्टरनेटिंग फ्लक्स द्वारा उत्पन्न एडी करंट में अत्यधिक गर्मी उत्पन्न नहीं कर सकता, आप इसे जरूर याद रखेंगे। अगला प्रश्न, यूनिवर्सल मोटर में डीसी आपूर्ति पर एसी मोटर के रूप में चलाने के लिए कम्यूटेशन को डेड डैश हटा दिया जाता है। सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि option number A armature coil और कम्यूटेटर के बीच प्रतिरोधी डालकर राइट आंसर है। अगला है, यहाँ पर व्याख्या देख लेते हैं। यूनिवर्सल मोटर यूनिवर्सल मोटर को डीसी आपूर्ति पर एक एसी मोटर के रूप में चलाने के लिए कम्यूटेशन को आर्मेचर कॉइल्स और कम्यूटेटर के बीच प्रतिरोधी डालकर हटा दिया जाता है। अगला है, यूनिवर्सल मोटर की गति को डेड डैश के द्वारा नियंत्रित किया जाता है। सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि फेज एंगल कंट्रोल करके राइट आंसर है। चलिए अगला प्रश्न, एक यूनिवर्सल मोटर में समानता ब्रश की चौड़ाई और कम्यूटेटर सेगमेंट की चौड़ाई का अनुपात डेड डैश होता है। सही उत्तर जो कि दो अनुपात एक होता है, राइट आंसर है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया, जैसा कि यहाँ पर हम देखते हैं, एक थ्री फेज इंडक्शन मोटर में तीन फेज वाइंडिंग स्लॉट में इस प्रकार व्यवस्थित की जाती है कि थ्री फेज एसी आपूर्ति की जान दिए जाने के बाद यह क्या होगा? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर फील्ड यानी मैग्नेटिक फील्ड यानी चुंबकीय क्षेत्र राइट आंसर होगा। चलिए देखते हैं यहाँ पर, एक थ्री फेज इंडक्शन मोटर में तीन फेज वाइंडिंग स्लॉट में एक प्रकार व्यवस्थित की जाती है जो कि की जाती है थ्री फेज आपूर्ति एसी आपूर्ति दिए जाने के बाद यह चुंबकीय क्षेत्र घूर्णन कर सके और मोटर में परिणामी फ्लक्स का मान जो है थ्री बटे टू फाइव होता है और मोटर में चुंबकीय क्षेत्र की तुल्यकालिक गति पर घूमता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपको बताना है, इसमें कथन फर्स्ट और सेकंड दिए गए हैं, इसमें बताना आपको इसमें कौन सा सही है। जैसे कि यहाँ पर हम आपको बताते हैं, जैसे कि यहाँ पर क्या स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर ऐसे एप्लीकेशन में प्रयोग की जाती है जहाँ प्रारंभिक बलाघूर्ण अधिक या गति कम वेरिएशन की आवश्यकता होती है, आपको बताना है। यूनिवर्सल मोटर आमतौर पर क्रेन, प्रेशर और सैग मिल में होता है। आपको इसमें से बताना कौन सा कथन इसमें सही है। दोस्तों यहाँ पर आपका स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर ऐसे एप्लीकेशन में प्रयोग की जाती है जहाँ प्रारंभिक बलाघूर्ण अधिक या गति कम वेरिएशन की आवश्यकता होती है, यानी ऑप्शन कथन ए सही है। <coughs> सॉरी दोस्तों, चलिए यहाँ पर हम बात करते हैं स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर का प्रयोग ऐसे उपकरणों में होता है जहां प्रारंभिक बलाघूर्ण अधिक और गति कम वेरिएशन की आवश्यकता होती है। यह इसका टार्क भी देख सकते हैं, ये ये फार्मूला आप जरूर याद रख लें, इससे बहुत ही कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर के इसके रोटर परिपथ में अलग से प्रतिरोध लगाकर बलाघूर्ण बढ़ा सकते हैं। यूनिवर्सल मोटर बहुत उच्च गति की three phase fractional horse power motor होती है जिसका उपयोग घरेलू उपकरणों में किया जाता है। यानी आपका दूसरा जो है कथन गलत है, यानी आपका फर्स्ट कथन सही है। अगला प्रश्न, यदि एक परिचालन थ्री फेज थ्री फेज तीन फेज इंडक्शन मोटर के प्रारंभिक यानी प्रारंभक का प्रारंभ बटन दबाता है और मोटर गुंजन की आवाज़ मतलब आवाज़ तो प्रारंभ करती है लेकिन परिचालित नहीं होती है, संभावित समस्या क्या होगी? सही उत्तर आपका हो जाएगा एक फ्यूज उड़ गया है और मोटर सिंगल फेजिंग है, राइट आंसर है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न जाने से पहले इसकी व्याख्या देख लेते हैं। एक परिचालक तीन फेज इंडक्शन मोटर प्रारंभ का प्रारंभ बटन दबाता है और गुंजन की आवाज़ प्रारंभ करती है लेकिन परिचालन नहीं हो रही है, मतलब यह है कि मोटर गर्म होने मतलब गर्म होने वाली है जिससे फ्यूज उड़ गया है। Single phase motor self start नहीं होने के कारण नहीं चल सकती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, स्टार संयोजित निकाय में थ्री फेज संतुलित भार में उदासीन चालक में धारा कितनी होगी? सही उत्तर किसी भी फेज में न्यूनतम धारा कम तम होगी, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, स्टार संयोजित निकाय में तीन फेज असंतुलित भार में उदासीन चालक में धारा किसी भी फेज में न्यूनतम धारा से कम होती है, क्योंकि वास्तव में उदासीन उदासीन न्यूट्रल धारा का प्रयोजन ही अतिरिक्त धारा प्रवाह के लिए होता है। अगला प्रश्न, दस एच पी तीन फेज चार सौ चालीस इंडक्शन मोटर का पूर्ण करंट निम्नलिखित का क्रम होता है। सही उत्तर सोलह दशमलव सात जीरो इसका सही उत्तर होगा, जो कि इस प्रकार आप सॉल्व कर सकते हैं। पूर्ण लोड करंट बराबर क्षमता बटे लोड वोल्टता होता है, यहाँ पर देख सकते हैं, पूरा मान रखेंगे, सॉल्व कर लेंगे, सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस इंडक्शन मोटर के शाफ्ट का व्यास सबसे कम होगा? सही उत्तर यहाँ पर हम आपको बता दें, जैसा कि सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बीस एच पी और अट्ठाईस सौ अस्सी आर पी एम, ये इसका सही उत्तर होगा। इस, इसका व्यास जो है सबसे कम होगा। चलिए अगला प्रश्न, यहाँ पर हम आपको बता दें बीस एच पी अट्ठाईस सौ अस्सी R P M induction motor का शाफ्ट का व्यास सबसे कम होगा, जिसकी गति अधिक व सर्वाधिक होगी। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, इंडक्शन मोटर में अर्ध संवृत प्रखाच का कार्य क्या होता है? सही उत्तर चुंबकीय धारा घटाना तथा शक्ति गुणक बढ़ाना राइट आंसर है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर इंडक्शन मोटर में अर्ध संवृत प्रखाच का प्रमुख चुंबकीय धारा घटाना और शक्ति गुणक बढ़ाना होता है। मशीनों में वायु अंतराल में जितना अधिक होगा उतना ही प्रतिघात यानी रिएक्टेंस का मान अधिक होता है तथा शक्ति गुणक का मान भी कम होगा। अगला है, छत का पंखा घूमने वाला हिस्सा कौन सा है? सही उत्तर आपको बताना है, राइट आंसर है जो कि बॉडी है, राइट आंसर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से उस विकल्प को चुने जो शेडेड पोल मोटर में पाया जाता है। सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि right answer option number C rotor सही उत्तर है। चल देखते हैं यहाँ पर शेडेड पोल मोटर में घूमने वाला भाग घूर्णक यानी रोटर होता है। यह बहुत कम अश्व शक्ति यानी वन अपान दो सौ पचास एच पी से लेकर एक बटे छः एच पी तक का बनाया जाता है। इसका प्रारंभिक बलाघूर्ण बहुत कम होता है। इनका प्रयोग खिलौनों, पंखों, धोखनी, हेयर ड्रायर इत्यादि में किया जाता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी मोटर सबसे सस्ती है? सही उत्तर आपका है सिंपल सा है जो कि आपको बताना है, option number C capacitor start motor, ये सबसे सस्ती होती है। कैपेसिटर स्टार्ट मोटर सबसे सस्ती होती है। इसमें प्रयुक्त कैपेसिटर अपघटनीय यानी इलेक्ट्रोलाइट टाइप का होता है और कैपेसिटर बहुत ही लघु ड्यूटी का होता है। इसका पीरियड तीन सेकंड से अधिक नहीं होना चाहिए। अगला प्रश्न, सीलिंग फैन सर्किट में रेगुलेटर का उपयोग करने का प्रयोजन क्या है? राइट आंसर आपको बताना है, जैसे कि फैन को दी गई वोल्टता को कम करना राइट आंसर है। चलिए देखते हैं यहाँ पर रेगुलेटर वोल्टेज का नियंत्रण करना, फैन को दी गई वोल्टता को कम करना है और इसमें एक जेनर डायोड का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। बृहत अग्र बायसेस में टनल डायोड किसके कारण आचरण करता है? सही उत्तर आंतरिक प्रभारी परत भर अंतरिक्ष यानी आंतरिक प्रभावी परत भर में वाहकों के प्रसार सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न आपका दिया गया है जो कि इस प्रकार का है, यदि एक reverse bias zener diode breakdown क्षेत्र में चल रहा है तो जेनर डायोड में वोल्टेज क्या होगी? सही उत्तर करंट के सीधे आनुपातिक होगा, राइट आंसर है। यहाँ पर आपको बता दें यदि एक reverse bias zener diode breakdown क्षेत्र में चल रहा है तो जेनर डायोड में वोल्टेज करंट सीधे समानुपाती होता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, डायोड जिसमें ब्रेकडाउन वोल्टेज को समान डायोड की तुलना में कम रखा जाता है तो उसे डेड डैश के रूप में जाना जाता है, जेनर डायोड के रूप में जानते हैं, सही उत्तर है। चलिए देखते हैं यहाँ पर जेनर डायोड को रिवर्स बायस में उपयोग में लाते हैं, यानी जेनर डायोड को जो है रिवर्स बायस में उपयोग में लाते हैं। इसका ब्रेकडाउन वोल्टेज छः वोल्ट कम रखा जाता है। जेनर डायोड को वोल्टेज रेगुलेटर की भांति कार्य करता है। जेनर डायोड एक उच्च डोपिंग वाला डायोड होता है। अगला है, टनल डायोड में टनलिंग की घटना किस व्यवहार पर कार्य करती है? क्वांटम यांत्रिक व्यवहार पर कार्य करती है, सही उत्तर है। अगला है, जीनर डायोड वोल्टता नियामक की धारा परास कितनी होती है? सही उत्तर ढाई एम्पियर तक होती है, सही उत्तर है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है जो कि जेनर डायोड के डिप्लेशन क्षेत्र एक नियमित डायोड की तुलना में कम क्यों होता है? सही उत्तर, नियमित डायोड की तुलना में जेनर डायोड में पी एंड एन क्षेत्रों में भारी डोपिंग का कारण, ये इसका सही उत्तर है। चलिए यहाँ पर एक बार पूरी व्याख्या बता देते हैं। जेनर डायोड में डिप्लेशन क्षेत्र में नियमित डायोड की तुलना में कम इसलिए होती है, नियमित डायोड तुलना में जेनर डायोड में पी एंड एन क्षेत्रों के भारी डोपिंग की जाती है, भंजन वोल्टता होती है। चलिए।